दोस्तों यहाँ से मैं अपनी फ़ोटोज़ देख सकता हूँ जोन जोन सी मैंने मतलब यूज़ कर रहा था एंड कौन कौन सी फ़ोटोज़ मेरी iCloud Drive पे पड़ी हुई हैं, यहाँ से मैं so what's up guys, this is Sameer and you are watching Technical Wiz channel. तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर कि आप iCloud storage किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जैसे कि पता है कि iPhone पाँच जी बी तक की फ्री स्टोरेज प्रोवाइड करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पाँच जी बी अभी मेरी यूज़ भी नहीं हुई है एंड यहाँ पर मेरा iCloud storage एकदम ऑप्टिमाइज्ड कंडीशन के अंदर है। यहाँ पर वन पॉइंट थ्री जी बी ही मेरी ओनली यूज़ हुई है। एंड यहाँ पर आपको अगर आपको पता है कि बहुत सारे लोगों की पूरी फाइव जी बी फुल हो जाती है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन आने लग जाता है कि आप इसको अपग्रेड कीजिए, अपग्रेड कीजिए। मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको किस तरीके से ऑप्टिमाइज्ड तरीके से मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले आपको ये iCloud storage check करने के लिए आपको सिंपली सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से अपनी प्रोफाइल्स पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर iCloud पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आपको सारी आपकी स्टोरेज कितनी फिल हो चुकी है वो सारी चीज़ें पता लग जाएंगी ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मान लीजिए पूरी पाँच जी बी भर गई है, ठीक है। आप यहाँ पर आप मैनेज अकाउंट पे जाके चेक कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा स्टोरेज कौन सी एप्लीकेशंस ले रही हैं। होपफुली मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा स्टोरेज जो आपने की घेर रखी होगी वो फ़ोटोज़ ने घेर रखी होगी। और यहाँ पर मैंने फ़ोटोज़ का बैकअप जो है वो iCloud पे बंद कर रखा है, वो भी आपको मैं बताऊंगा किस तरीके से बंद कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं, सारी चीज़ें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस ही ओनली iCloud storage use कर रही हैं। एग्जांपल के तौर पे व्हाट्सएप मैसेंजर, जिसमें मेरे सारे मैसेजेस का बैकअप रहता है। अगर मेरा फ़ोन चोरी हो जाता है तो यहाँ पर मैं डिफरेंट फ़ोन में जब मैं व्हाट्सएप रिस्टोर करने की कोशिश करूँगा तो सारे मैसेजेस आ जाएंगे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉइस मेमो भी यहाँ पर यहाँ पर जो है वो iCloud storage use कर रही है। पेजेस भी यहाँ पर iCloud storage use कर रही है। जबकि इसकी अगर आपको लगता है कि कोई ऐसी एप्लीकेशन है जो कि यूजलेस है एंड फिर भी वो यूज़ कर रही है तो यहाँ पर उस पर जा सकते हैं कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पर आप डिलीट डेटा एंड डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी वो iCloud storage पे जगह लेना बंद कर देगी। एग्जाम्पल के तौर पर बस सिमुलेशन का गेम क्यों ले रहा है iCloud storage, तो यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। उसी तरह यहाँ से आप अपनी मैनेज कर लेंगे। अब यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है ऐप्स यूजिंग iCloud, ये सारी एप्लीकेशंस शो ऑल पे क्लिक करेंगे। शो ऑल पे क्लिक करने के बाद ये सारी एप्लीकेशंस आपकी iCloud use कर रही हैं। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फ़ोटोज़ के लिए टर्न ऑफ कर रखा है इसको, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं उसके अलावा मैं आपको जोन जोन सी एप्लीकेशन यूजलेस हैं उनको आप यहाँ पर इस तरीके से बंद कर सकते हैं। iCloud storage वो यूज़ नहीं करेंगी आपका, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर ये देखिए ये सारी की सारी यूजलेस एप्लीकेशन है जो मैं नहीं चाहता कि ये मेरे iCloud storage को यूज़ करें, तो यहाँ पर मैंने इसको बंद कर दिया। अब मैं आपको बताता हूँ मेन फंडा। सब लोग परेशान होंगे कि यहाँ पर आपने भाई सब कुछ बता दिया लेकिन फ़ोटोज़ का भी बता दो, फ़ोटोज़ को किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं।
मैं आपको फ़ोटोज़ का भी बताता हूँ। तो यहाँ पर आपकी iCloud photos जो होंगी वो सिंकिंग ऑन होगी कुछ इस तरीके से, लेकिन मैंने ऑफ कर रखी है अभी ताकि मेरी फ़ोटोज़ सारी की सारी भर ना दें iCloud storage को, मेरे contacts वॉन्टैक्ट्स सब ऑन रहें, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि contacts में आपके सिंक हैं या नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने contacts को ऑन कर रखा है, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो सारी ऑन है, ठीक है। एंड यहाँ पर एक मेन इंपॉर्टेंट फीचर भी है iCloud Drive. ये iCloud Drive क्या चीज़ है भाई? iCloud Drive में आप मैनेज कर सकते हैं स्टोरेज। ये iCloud Drive कुछ नहीं है, बस एक तरीके से ये Files वाली चीज़ ही है। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि ये जो Files है ये अब नया फीचर आ चुका है जहां पर आप अपनी iPhone की स्टोरेज को मैनेज कर सकते हैं on my iPhone and iCloud Drive के थ्रू। मान लीजिए कोई आपका एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, एग्जाम्पल के तौर पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए ये एक इंपॉर्टेंट फाइल है, मैं इसको इसको फ़ोटोज़ सिर्फ इस फोटो को मैं सेव करके रखना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसको सेव टू फाइल कर दूंगा एंड यहाँ पर ऑन my iPhone की जगह पे इसको iCloud Drive पे डाल दूंगा, कहीं भी डाल सकता हूँ। जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा तो ये फाइल जो है मेरी iCloud Drive पे सेव हो जाएगी। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, Files में जाऊँगा, iCloud Drive में जाऊँगा, अब ये फाइल जो है मेरी iCloud Drive पे सेव हो जाएगी एंड मैं इसको यहाँ से जाके जब मर्जी डाउनलोड कर सकता हूँ कहीं से भी। ये देखिए यही फ़ोटो थी, मैंने इसको iCloud Drive पर डाला एंड यहाँ पर ये देख सकते हैं one point one point two M B की फ़ोटो थी, ठीक है। ये फ़ोटो यहाँ पर iCloud Drive पे सेव हो चुकी है। इस तरीके से यहाँ पर आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को कहीं भी आपको शेयर करना हो या कुछ कहीं भी ऐसा करना हो तो सेव टू Files कर सकते हैं। आपको iCloud Drive में जाना है कुछ इस तरीके से, मैनेज स्टोरेज पे जाना है। मैनेज स्टोरेज पे जाने के बाद यहाँ पर आप सिंपली जितने भी आपने यहाँ पर Files के अंदर डेटा डाल, डाल रखा होगा ना, ये जितना भी डेटा होगा वो सारा यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हैं ईजीली। अब आपको पता लगेगा कि सबसे ज़्यादा एमबी कौन सी पीडीएफ ने या कौन सी फाइल ने घेर रखी है। ये देख सकते हैं फ़ोटो की पीडीएफ है जिसने 11 एमबी घेर रखी है। अगर आपको लगता है कि ये यूजलेस है तो आप यहाँ से डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं एंड आपकी iCloud storage खाली हो जाएगी। इसी तरीके से आप यहाँ पे अपनी Files को मैनेज कर सकते हैं, चाहे तो आप यहाँ से भी मैनेज कर सकते हैं इनको प्रीव्यू देख देख के। अगर आपको यहाँ से मैनेज करने का मन नहीं कर रहा है तो आप यहाँ से भी मैनेज कर सकते हैं एंड आपने जो भी डिलीट करी होंगी Files वो रिसेंटली डिलीट के अंदर शो होने लग जाएंगी। अब मेन इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ मैं आपको, आपकी iCloud storage जो है वो यहाँ से आपने चेक कर ली सारी चीज़ें। अब आपको फ़ोटोज़ देखनी है कि भाई मेरी फ़ोटोज़ कौन-कौन सी iCloud पे जा चुकी हैं, तो आपको सिंपली सफारी ब्राउज़र पे आना है कुछ इस तरीके से। सफारी ब्राउज़र पे आने के बाद यहाँ पर लिखना है iCloud dot com. iCloud dot com जैसे ही आप लिखेंगे यहाँ पर आपको साइन इन पे क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। एंड जैसे ही मैं साइन इन पे क्लिक करूँगा मेरी इनने फेस आईडी डिटेक्ट करी इसी ईमेल आईडी से, ठीक है। एंड यहाँ पर अब मैं अपनी iCloud storage को मैनेज कर सकता हूँ यहाँ से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से मैं अपनी फ़ोटोज़ देख सकता हूँ जोन जोन सी मैंने मतलब यूज़ कर रहा था एंड कौन कौन सी फ़ोटोज़ मेरी iCloud Drive पे पड़ी हुई हैं, यहाँ से मैं अपनी सारी फ़ोटोज़ एंड सारी चीज़ें नोट्स भी देख सकता हूँ। अब मैं जैसे ही फ़ोटोज़ पे क्लिक करूँगा तो अब यहाँ पर ये मेरी फ़ोटोज़ बता देगा जोन जोन सी iCloud Drive पर पड़ी हुई हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरी iCloud storage जो है वो मैंने बंद कर रखी है, ठीक है, फ़ोटोज़ वाली बंद कर रखी है, ठीक है। और जो इससे पहले बंद करने से पहले जो फ़ोटोज़ अपलोड हो गई थी, लाइक ये वीडियोज़ अपलोड हो गई थी, ये मेरी उस पर पड़ी हुई हैं, क्या बोलते हैं, iCloud Drive पे। तो यहाँ से मैं इनको सिंपली देख सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ। डिलीट करते ही ये क्या होगा, ये आपकी स्टोरेज यहाँ से खाली कर सकती हैं। लाइक मैं सेलेक्ट करूँगा एंड यहाँ से मैं इनको डिलीट कर दूंगा। डिलीट करते ही ये रिसेंटली डिलीट में चली जाएंगी, जो कि 30 दिन तक यहाँ पर ये सॉरी 40 डेज़ तक यहाँ पर आप ये पड़े रहेगा। 40 डेज़ के बाद ही यहाँ से रिमूव कर देगा एंड आपकी iCloud storage जैसे ही आप यहाँ से डिलीट करेंगे खाली हो जाएगी। आपको रिसेंटली डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको फिर भी करना है तो कर दीजिए, लेकिन यहाँ से खाली करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपने यहाँ से डिलीट करा आपकी iCloud storage यहीं से ही खाली हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप फ़ोटोज़ देख सकते हैं जाके, प्लस यहाँ से आप अपने ड्राइव की फ़ाइल्स भी यहाँ से जाके देख सकते हैं कि कौन कौन सी मेरी ड्राइव पे फाइल्स पड़ी हुई हैं, एंड यहाँ से भी देख सकते हैं एंड यहाँ से भी देख सकते हैं। एंड यही सेम चीज़ आपके पास कोई विंडोज़ है वहाँ से भी आप लॉगिन करके चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब यहाँ से हमने iCloud Drive देख ली, फ़ोटोज़ भी देख ली, नोट्स भी चेक कर सकते हैं आपने, ठीक है। अब यहाँ पे आप एप्लीकेशंस देख सकते हैं कौन कौन सी यूज़ कर रही हैं, ठीक है। कैलेंडर यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो एंड अगर आपको फुल डिटेल चाहिए होगी तो आप क्या कर सकते हैं, पीसी के अंदर iCloud.com लिखेंगे एंड वहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं। वहाँ पर आप contacts तक देख सकते हैं कौन कौन से contacts आपके iCloud पे सिंक हैं, ठीक है। यहाँ से आप फोटोज़ वगैरह, Drive एंड नोट्स तो मैनेज करने का ऑप्शन आ गया, लेकिन contacts का वहाँ से मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको फ़ोटोज़ यहाँ से आपने टर्न ऑफ जैसे ही करेंगे फ़ोटोज़ को तो यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन आएगा कि do you want to download these photos into your iPhone. अगर आपके iphone के अंदर स्टोरेज है, लाइक मेरा iPhone one twenty eight G B का है एंड मेरी फ़ोटोज़ ओनली थर्टी टू जी बी की iCloud पे स्टोर है या चार जी बी की स्टोर है, तो यहाँ से आप जैसे ही टर्न ऑफ करेंगे तो आपकी जितनी भी iCloud पे फोटोज़ होंगी तो डाउनलोड कर लीजिए उनको, तो आपके फ़ोन के अंदर वो वापस आ जाएंगी। अगर आपके फ़ोन के अंदर वापस नहीं आती हैं तो घबराएं मत, आप यहाँ पर iCloud.com पे जाके यहाँ से आप अपनी सारी फ़ोटोज़ को चेक कर सकते हैं बेझिझक होके। एंड यहाँ से आप जब आपको जोन सी भी फ़ोटोज़ पसंद आ रही हो कुछ इस तरीके से, यहाँ पे आप शेयर के ऑप्शन पे जाएंगे एंड यहाँ पे आप डायरेक्ट इसको थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं पूरी की पूरी फ़ोटो को। तो इस तरीके से हम यहाँ पर अपनी सारी फ़ोटोज़ को मैनेज कर सकते हैं फ़ोन के अंदर। बट अगर आप डेस्कटॉप पे इस चीज़ को खोलेंगे iCloud.com तो बहुत सिंपल एंड यूनिक इंटरफेस हो जाएगा उसका, ठीक है। तो यहाँ से आप बंद कर दीजिए फ़ोटोज़ को, तो आपका बहुत ज़्यादा बैकअप बच जाएगा iCloud का। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, कुछ भी इन्फॉर्मेशन मिली है, तो यहाँ से आप मेरी वीडियोज़ को लाइक कर सकते हैं। बहुत इंफॉर्मेशन वीडियोज़ आने वाली है इन फ्यूचर। तो see you soon in next video.